आज हम लोग प्लास्टिक मनी के बारे में समझते हैं जिसमें ATM आता है, ATM को basically credit card और debit card में divide करते हैं, इनमें क्या आंतर होता है, और ATM पर लिखते होंगे, visa, mastercard या रूपे लिखा होता है, इनमें से कौन सा better होता है, और भारत सरकार ने और RBI ने किस नियम के ताथ, mastercard को नए card इसू करने पर बैन लगा दिया है, देखे, ATM जो हता है, इसका पूरा नाम होता है, automated trailer machine, इसकी खोज 1967 में इंग्लाइन में की गई थी, लेकिन खोज करता का नाम था, John Sephard Boren, इनका जनम 1925 में भारत के Megalair राजिके C-Long में इनका जनम होता है, तो इनके खोज करता, अगर इ खुद के bank में जमा पैसे को निकालने का एक रास्ता होता है, और किसी भी टाइप के ATM में तो पैसा नहीं होता है, हमारे account में रहता है, account में खर्तम ATM किसी काम का नहीं रहता है, पहले जमाने में क्या था, कि पैसा निकालने के लिए आपको bank में जाना पड़ता था, वहां withdrawal form कर बना भर के दीजिए तो बैंक देगा या फिर आप चेक साइन करके दीजिए किसी भी बैंक में तो आपको पैसा दे देता था इस सिस्टम की एक अच्छाई थी कि यह सेक्योर रहता था हैक वगरा नहीं होता था लेकिन इसकी सबसे बड़ी खराबी थी यह तब ही काम में काफी लंबा टाइम लगता था चेक से तो काफी लंबा टाइम हो जाता था और संडे के दिन ऑफिसिली बैंक बंद रहते हैं छुटियों के दिन तेवार के दिन रात के टाइम पे तो आप इसे 24 घंटे नहीं पैसा निकाल सकते थे तो इसी के लिए ATM काम आया ATM के लिए क्या है कि आपको बैंक में नहीं जाना पड़ेगा अब एक बैंक को सेट अप करने में काफी खर्चाते हैं उसकी बिल्डिंग्स उसका पावर बैकप उसके स्टाफ मेनेजमेंट काफी खर्चाता है जबकि ATM बैठाने में कुछ नहीं जाता है एक ब्रांच जितने में प्रश्ट माध्यम हो गया यह दिन रात पैसे निकाल सकते हैं इससे 24 घंटा और सातो दिन निकाल सकते हैं 365 दिन आप इससे पैसे निकाल सकते हैं तो यह काफी अच्छा फायदा हो गया इसमें भी हम उतना ही पैसे निकाल सकते हैं जितने अपने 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 देता है credit card लेने के लिए कुछ आपको terms and condition होते हैं उसको fulfill करेंगे तभी मिलता है debit card जादे secure माना जाता है credit card के तुल्ला में क्योंकि debit card पर आप देखेंगे कई security होती है 16 अक्षर का तो पहले इसका आपका ATM card number होता है फिर उस पे expiry date ये पता होना चाहिए पीछे जो होता है card verification value यानी CVV number एक sticker sat के उस पे तीन अच्छर लिखा रहाता है ये security label जो होते हैं उतने मजबूत नहीं होते क्योंकि अगर आपका ATM card साड़क पे गिर गया तो जो माई मिलेगा उसको ये तीनो security तो पता ही चलगे केंसील बटन वा कोई निकाल लेंगे कोई नहीं देग रहा ना कट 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 केंसील बटन वा डावेंगे 20 बार संतुष्टी के लिए आप कोई नहीं निकाल सकता है वह ATM मशीन केवल एक ही पर काम करती है एक password डाले तो आप ही का ATM क्यों नहीं हो दुबारा पिर पैसे निकालेंगे तो password मांगेंगा ही मांगेंगे तो इसके लिए कोई डर्धी की बात नहीं होती है अब देखें मान के चलिए वह इंसान आपका ATM मिल लिए उसको ATM में जाके कहता है वह पीन को सोचता है change कर दे forget pin करके वह change करना चाहेगा तो फिर उसके लिए भी रास्ता है कि जो आप अपने bank में mobile number दियोंगे उसी mobile पर one time password यानि OTP आएगा वो 10 मिनट में expire हो जाता है OTP सिंगल टाइम के लिए होता है तो इसमें काफी security होती है without आपके permission इसे नहीं ले सकता है लेकिन credit card में security थोड़ी सी मतलब compromise हो जाती है अब हम credit card को समझते है credit card क्या चीज है पहल जाओं में लीजेगा 5% हर महीने ले लेगा साल भर में 12-50% ले लेगा और बैंक में जाईएगा तो 10-12% वो साल भर का लेती है तो बैंक का लोन काफी सस्ता होता है लेकिन लेने में बहुत जमला होता है 15-20 दिन लग जाएगा अब आपको 50,000 रुपे की जरूवत है एक ख बैंक में मेनेजर का चक्कर काटने में लग जाएगा फिर वो कहेगा मोर्गेज दो इसके बदले में कुछ सीक्योर्टी रखो गहना रखो या फिर मान के जमीन गाड़ी या सब बढ़ी सब टम जाम होता है 15-20 दिन लगा देता है और उसके बाद से घूस घॉस गहास लेन गराना पड़ेगा तो जो बैंक से जाके मांगते थे अब वो आपको क्रेडिट करड मिल जाएगा फिर यह क्रेडिट कर्ड सबको नहीं मिलता जिस ग्राहा IDE पर बैंक को बिलीव होता है कि यह मेरा पैसा लोटा देगा तो उसको वो च्रेडिट करड देती है अब उसको प लिमिट होती है, शुरुवात में कम लिमिट दिया जाता है, पचीस हजार का, धीरे धीरे उसको पचास अजार, एक लाग, दो लागा, ऐसे करते लिमिट को क्रेडिट कार्ड में दे दिया जाता है, तो आप बिना बैंक में गए, बिना आपने रिस्तिदार से मांगे, बिना किसी को ब्याज दिये हुए, आप घचाक से पैसा निकाल सकते हैं, क्रेडिट काड की मदद से, और 30 से 40 दिन तक आपको इस पर एक भी रुपे ब्याज नहीं देने पड़ते हैं, अब यह डिपेंड करता है, अलग अलग बैंकों के रूल पर कि वो 30 दिन दे रही है, 40 पैसे के एमाउंट पर भी डिपेंड करता है, जादे पैसा है या कम पैसा है, मत ओवर ओल 30 से 40 दिन रहता है, कितना अच्छा है, मान के चले हमें 50 जार की इमर्जेंसी में जरुवत पड़ी, बैंक से लोन लेने जाएंगे, इस ब्याज लेगा हमको, अपने रिस्तिदार स मांगेंगे तो 5% का ब्याज मांग देगा, उससे अच्छा अगर मेरे पास credit card है, धड़ाक से निकाल मन के चले हमको इसी को hospital में दिखाना था, 50 जार की जरुवत थी हमको इमर्जेंसी हिलाज के लिए, डॉक्टर साब को उसी credit card से bill payment कर देंगे, 40 दिन बाद हम बैंक को दे आप 100 रुपया का समान खरीजें, 10 रुपया cashback मिल जाएंगे, तो debit card की तुलना में credit card पर जादे offer मिलते हैं, इसके साथ ही इस पे कुछ rewards points मिलते हैं, और अक्सर आएसे offer आता है कि अगर आपको credit card के 100 points हैं, तो आप ये समान खरीद के लिए जा सकते हैं, तो पैसे नहीं उ collect करके अगर आपके पास 100 points हो गया, तो आपको तो 100 points खरीदने के लिए पैसे नहीं न देने पड़े, आप किसी और चीज को खरीदे थे, वो आपको ये चाह offer दिया था, अब जब ये collect हो गया, तो इसका यूज करके आप कोई और चीज भी ले सकते हैं, इसके साथ आपको क 5,000 और चूट मिल जाएगा, डेविट कार्ट पर चूटने मिलता है, साथ ही कुछ ऐसे भी चीजे होती है, जो जिसका payment केवला केवला आप क्रेडिट कार्ट से ही कर सकते हैं, वो डेविट कार्ट से पैसे ही नहीं लेते हैं, हाला कि ऐसे चीजे काफी कम होती है, लेकिन व आपको क्रेडिट कार्ट में पैसा आपका नहीं है, इसलिए गलती से भी इससे आप कैस मत निकालेगा, क्योंकि कैस निकालने पर पेनाल्टी फीस काफी जादे लगती है, हाँ इससे आप सौपिंग कीजिए, बिलिंग कीजिए, कैस निकालने से बेटर है, उसी इनसान से कि भाईया तुमको कितना चाहिए, दो हजार लाओ, हम क्रेडिट कार्ट से पेमेंट कर देते हैं, कैस निकाल के दो हजार मत दीजे, वरना कैस विड्रॉल पेनाल्टी चार्ज लगता है पहला, दूसरी खराबी, अगर आपने इससे 30 या 40 दिन वाला लिमिट क्रॉस कर दिया, तो क्रॉस करने के बाद बड़ा हैवी इंट्रेस जोडता है सब इस पे, तीसरा खराबी, ये सेक्योर उतना नहीं होता है, जैसे आप मान लिजे स्वापिंग करने गाए 20,000 का समान खरीदे, तो आपको वो बिलिंग दिखा देगा, 20,000 का तो आप देख लिए 20,000 है न, अब इसमें आप स्वाइप कीजिए कार्ड को, और स्वाइप करने के बाद तो पैसा नहीं कटेगा, आपको इसमें पिन डालना पड़ेगा, पिन डालके आप कार्ड निकाल लिजे, आपका 20,000 कार्ड गया, लेकिन पिन डालने की जरुवत केवल डेविट कार्ड में है, क्रेडिट कार्ड में पिन की भी जरुवत नहीं पड़ता है, खाली घचाक से सरकाई वो बिल काट लेता है तो अगर आपका credit card गिर गिया कहीं तो कोई भी पाएगा सीधे जाएगा कुछ शॉपिंग करके खचाक खचाक निकाल लेगा तो आपका अगर credit card गाएब हो जाता है तो इसको बहुत concern के बाद है इसलिए credit card को तुरत बंद करना चाहिए डेविट card गाएब भी हो गया तो पिन नहीं पता है तो वो किसी काम का नहीं है इसलिए आप देखेगा डेविट card के तुल्ला में credit card को बंद करना या ब्लॉक करना काफी आसान होता है इसके साथ ही आपके खर्च को बढ़ा देता है जैसे मेरे डेविट card में अगर 10,000 रुपई है तो हम चाह के भी 11,000 का सामान नहीं खरीद पाएंगे शॉपिंग करने गए तो मन मार लेंगे या 10,000 रुपई है चलो 9,000 का खरीदते हैं इसका प्रचलन छोटे मीडिल सहर या गाउं में नहीं है लेकिन दिल्ली मुंबई जैसे सहरों में देखिएगा क्रेडिट कार्ड वाले हमेशा उनकी महीने की सेलेरी मिलेगी एक तारीक को वह 10 तारीक तक सेलेरी खतम कर देंगे उसके बाद वो क्रेडिट कार्ड पर गुमने लगेंगे खर्चा करते हैं तो इज आपके खर्च को बढ़ा देता है और आज कल का modern culture में लड़का लड़की के matter का फायदा बैंक भी उठा रहा है नया नया जिसका जॉब हो रहा है या या यंग एस्टर को क्रेडिट कार्ड देगा अब उसको गिफ्ट देगा अब पहले क्या था? पापा पाँ पैसा नहीं भेज़े है बैंक में नहीं है क्या करें? अब ही देखता है सासरा बर्थदे आ गया है क्रेडिट काड है ये है गचाक से लगाओ, 40 दिन बाद पापा अगले महिना का पईसा पहचेंगे, उसी में एड़ेस्ट कर देंगे, ले जाओ, गिफ्ट देदो, उसको पाटी साटी देदो, ये खर्च बढ़ा देता है, मान के चली आप ले गए, उसको सोचे कि 500 रुपया का गिफ्ट देदेंगे पता चला उससरी, ठोड़ रंग के चला इदम लाल भव का हुगा, ठोड़, आप तो कहें कि बाह, आप इसको हम 3,000 का गिफ्ट देदेंगे, लो, जान बुझ क्यों ठोड़ रंगी है, उसको क्या जा रहा है आप, ठोड़ रंग ली हो, अब बताईए, अगर आपके पास देविट कार्ड रहेगा, और देविट कार्ड में मान के चली आपका 500 रूपय यह, तो आप इसको और 3,000 का गिफ्ट कैसे दीजेगा, तो पापा को फण कीजेगा, बैंक में पैशा लगा दीजे, तो पापा तीन निन बाद लगाएंगे, तब लेका ठोड़ रंग ना च क्रेडिट कार्ड में खत्रा हो जाता है, अब देखिए, आपने इसको अगर एक बार गिफ्ट दे दिया, तो अगली बार अगर आप इसको 500 का गिफ्ट देंगे, तो आजकल खर्चा कम हो रहा है, दूसरे जगा चक्कर है का, सच्रीत नहीं का, आर भी आई के मसीन धाले है कबार, इसलिए इसको बोड़ा पढ़िये, वारना क्रेडिट कॉर्ट के चकर में बहुत जाथे करजा हो जाएगा, फिर दिक्कत हो जाएगा, अच्छे से रहिए, डेवीड कार्ड में जिटना पईसा है, तो miejड़ कार्ड में जारी ज़रूपा, पिम एपना हो रखा है, यह सतुवा रखा, 10-10 रुपे में सतुवा घोर के पीरा है, भी हाट टॉनिक यही सही है, सतुवे हैं न, अरे वही हो कहा है आप, देखो भाई, कुछ फरक नहीं पड़ता है, आप कितना भी गिफ्ट देदो, सारे इस्टूडेंट से कहते हैं, आप चाहें कितना भी सॉपि करा दो, महेंगे से महेंगा गिफ्ट देदो, आप टेडी बियर देदो, जतना मर्जी महेंगा से महेंगा टेडी बियर दो, वो इससे नहीं खेलेगी, जब भी खेलेगी, तो वो आपके करियर के साथ खेलेगी, और जिंदिकी बरबाद करेगी, उसलिए बेटर है कि अपन जादे चांसे जाए कि वो खूद नहीं खरीदा होगा उगरा कुन और गिफ्ट दिया होगा तो जतना सब के पास टेडी वियर रहता है देखिएगा कौनों ना कौनों को गिफ्ट देले है लाड़का भी कम नहीं है अगर कोई लाड़का डेरी मिल खरीद रहा है तो जादे जाए कि वो खूद नहीं खाएगा वो दूसरे को दे जाएगा लड़का कम हुसियार है लड़की की लगता है कि डेरी मिल दे रहा है अरे उस चट्टा बहुत हुसियार है उसको पता नहीं है कि अभी फंसेगी की नहीं इसलिए वो इन्वेस्टमेंट कम करना चाहता है समझ में आ गया दोनों में से कौन सेफ है जादे सेफ डेविट कार्ड होता है क्रेडिट कार्ड सबको नहीं मिलता है आपके पास जादे तर लड़कों में डेविट कार्ड ही होता है क्रेडिट कार्ड जिन पर बैंक को बिलीव होता है वही देता है यह क्रेडिट कार्ड और डेविट कार्ड इन दोनों को हम लोग कहते हैं, प्लास्टिक मनी कह जाता है, अब इन क्रेडिट कार्ड हो या डेविट कार्ड हो, यानि ATM पर आप इसके बैंक का अपना नाम तो देखे होंगे, जैसे यहाँ यूनियन बैंक है, अलग-अलग बैंक होंगे, जैसे यहाँ है, वीजा 30% करके रखा है, मास्टर कार्ड और 20% करके रखा है आपका ये रूपे कार्ड, हाला कि रूपे अब देखियेगा, तो रूपे का भी प्रचलन बढ़ गया, लेकिन ये बहुत जादे जबरजस्त यूज में होते हैं, आखिर ये क्या चीज़ है सम्द, तो समझ गुशार दो, लेकिन पहले अंसा नहीं था, पहले जिस बैंक का ATM है, उसी बैंक में वो काम करता था, लेकिन जैसे जैसे पपुलेशन बढ़ा, लोगों को बैंक से जोड़ा गया, जंधन या जिना में तो पूरा लोगों को बैंक से जोड़ने की बहुत अच्छी कोशिश मान के चलिए कि किसी का SBI में खाता है, मान के मेरा SBI में खाता है सबोच, और हम चले गए ATM पैसा निकलने पंजाब बैंक से, उसमें ATM कार्ड घुशाएंगे तो उसको क्या पता कि हम कौन है, हमने खाता है SBI में खुलवाया है, मेरा नाम, डेटा बर्थ, मोबाइल नमबर, मेरे अकाउंट में कितना पैसा है, OTP वगरा, सब SBI को पता है, कार्ड SBI ने दिया, हम उसको कौच देंगे, उसको पते नहीं मसीन कएगा, कौन हो भई, हम नहीं पहचानते हैं तुमकों, पता ही नहीं चलता था, क्योंकि ये बैंक वाले एक ही रास्ता है कि ये डाटा अलग अलग बैंकों को दे, मतलब सारे बैंक अपने ग्राहकों के बारे में जानकरी, सबको बता दे, यहाँ पर, तब ही तो पैसे नहीं कल सकता है था, इससे घाटा क्या होता था, कि हर बैंक, दूसरे बैंक के कस्टमर को चाहेगा, फोल ले, क्योंकि अगर उसको डाटा पता चल जाएगा, अब मन के चली, ICICI को पता चला गया, SBI में सो सबसे अमीर आदमी, पता चल जाएगा किसका पासा, तो उसको फोन करेगा, सर, हम आपको जादे सुभिधा देंगे, है कि नहीं, तो उसको डिस्टर्ब करने लगए, नहीं देखते है, फोन करके कहेंगे, नमस्कार, मैं जहरीली बोल रहे हूं, ICICI Bank से, क्या मैं आपको काट लूँ, तो आपको काट लूँ, तो आपको काटिये, तो दिन बार फोन करके परसांद करते रहता है, तो बैंक अपना डाटा दूसरे को नहीं देना चाहता है, अब जब देंगे नहीं, तो उपईशु काट इसूर, अब इसमें काट इसूर में क्या होते हैं, बैंक होते हैं, तो हर बैंक में, जैसे मेरा खाता मान के चलिए, आप SBI में है, तो मेरी जानकारी SBI के पास है, तो SBI क्या करेगा, काट नेटवर्क को मेरी सारी जानकारी दे देगा, जो मेरे काट पर नेटवर्क ल ही नहीं सकते हैं अब क्या होगा कि मान के चली मेरा SBI में पैसा था हम चले गए आपका Central Bank of India में से पैसा निकालने के लिए तो Central Bank of India को मेरे बारे में पता ही नहीं है और वो डारेक्ट SBI से पूछ नहीं सकता है और पूछेगा भी तो SBI इनको बताएगा नहीं करेगा मना कर देगा तुम भढ़का लेगा मेरा कस्टमर तो SBI अपनी जानकारी किसको दे रखा है काड नेटवर्क को मान के चली कि मेरे पास वीजा काड था तो मेरी जानकारी वीजा के पास भी थी तो Central Bank का ATM मेरे SBI मेरी जानकारी नहीं मांगेगा मेरे नेटवर्क से वीजा से मांगेगा और वीजा उसको प्रोवाइड करा देगा कि हाँ भया आदमी ठीक ठाक है पैसा इनके पास है आप इनका पैसा निकाल के दे दीजे तो अब आप समझ गया कि किसे भी बैंक से ATM दूसरे से निकल सकता है किसके माधियम से काड नेटवर्क के माधियम से डाटा इनहीं के पास रहता है और यही आपको OTP send करते हैं काड बना के भेजते हैं अलग-अलग सुव दूर बैंक को कहते हैं कि देख भाईया तोरा ग्राहक है काड यूज कर रहा है हर साल 500 रुपया काट लेना हमको पहुचा देना अब आप सोचेंगे 500 रुपय में इतना सुविदा सोचो भाईया हर घर यह घर में एक दूग एटियम है तो उतना करोड़ो रुपय यह तो क कि यह एटियम है हमने जो इसमें लगाया है काड़ो एस्बीयाई का लेकिन इस्बीयाई से मागेगा है नहीं किसको इसको पता ही क्यों एस्बीयाई नहीं देगा तो यह किस से मागेगा काड़ नेटवर्क से अब काड़ नेटवर्क मेरा मास्टर काड़ भी हो सकता है यह इसको बताएगा, पैसा निकल लिए गई हैं अब बात आती है, कि इन तिनों में वेस्ट कोन है, रूपे, वीजा या मास्टरकार्ट इन में से वेस्ट कोन है, तो देखिए, यह US की कमपनी है, भारत में यह 50% मार्केट केपचर की हुई है, यह भी US की कमपनी है, भारत में ल अब जब कि भारत में अपना रूपे कार्ड बनाया यह शुरुआत में केवल इंडिया में चल रहा था लेकिन रूपे कार्ड में भी एक प्लेटीनम कार्ड होता है रूपे का ही वह इंटरनेशनल भी चलता है तो अब यह तीनों इंटरनेशनल करते हैं लेकिन वीजा ले ल लोग में स्वाफ करने की चंप बहुत ज्यादे होती देखिए कोई कार खरीदेगा ना तो कहीं जाएगा पईचने के लिए तो कार का चावी टेबल पर रख देगा वह यह नहीं बताएगा कि हम कार से लिए हैं चब यह देखाएगा बड़का कि हमरे लागे कार है लोग नबे परसेंट लोग बीदेश कभी नहीं जाते हैं लेकिना उनको बीजा चाहिए यहाँ पर अरे भाई वीजा आप लीजेगा तो हर महीने पास हर साल पास सो रूपया लेगा अले के जाएगा अमरीका लेकर रखिये ना रूपय का और आपको बहुत सौक है तो रूपय आप ले लीजे कईए हमको प्लेटिनम दीजे हमारा धेली जाना रहता है नियुआर्क बैंकॉक सिंगपूर गुमते रही है तो भाई स्वादेशी बनिया हाथ जोडते है हमारा देश है हम ही लोग इसे आगे बढ़ा सकते हम लोग अपने चाइना वाले कभी यूज नहीं बनिये जहां बइठेंगे वहीं सिंग असान आ जाएगा लोग वीजा चाहिए यहां पर इन तीनों में अंतर समझ में आ गया अब समझे यह बीदेशी कंपनी थे सब अब इन बीदेशी कंपनीयों में खराबी क्या थी कि यह आपका डाटा तो ले लेते थे चाहे वह वह अब यह data safe कैसे करेंगे जैसे हम लोग को कोई जानकारी सेव करना है मेरा नाम, mobile number safe करना है आप अपने mobile में safe कर ते, मेरा photo safe करना था खीच के gallery में safe कर लेते है लेकिन बहुत ज्यादे चीज़ सेव करना है तो आप pen drive में करते है उससे भी बड़ा हो गया तो hard drive में save करते है और बहुत जादे पूरी दुनिया का डाटा रखना है, तो ऐसा-ईसा बहुत जादे hard drive को save करने के लिए data house बनाना पड़ता है, बहुत बड़ा, पूरी building होती है, ससुरा इतना बड़ा बड़ा, जिसमें ये hard drive होता है, इसी में सब का data होता है, अब mastercard क्या था, उसका ये data व भारत का डाटा भारत में ही रखना होगा, उसे डाटा सेंटर भारत बनाना होगा, बिदेश नहीं ले जा सकते हैं उस डाटा को, आप कहेंगे चला भी गया तो क्या होगा, हो जाएगा भाई, अब अगर डाटा वो अमरीका में लेके चला गया, तो अमेरिका की कमपनी को पत सस्ता का परचार दिखाएगे हाई कार ले लिजिए हाग कार ले ले लुट लेजिए उस तो सरकार ने कहा कि हमरे data का यूज हमरे यहां करना चाहिए थाकि हमारी कमपनिया अपना customer को चुन सके अब पता चला या आदमी को 20,000 रुपईया है उसको कहिए कि देखो लंबुरगिनी ऐसा है उका करेगा लंबुरगिनी लेकर भारत सरकार ने कहा छे महिने में आपको data लोकलाइजेशन इंडिया में करना होगा लेकिन सब्सक्रा कोरोना कूद गया सबके बाद सरकार ने कहा कि 22 जुलाई 2021 आज के दिन तक हो जाना चाहिए इस देट तक में भी कि Mastercard ने नहीं किया आर भी आई ने कह दिया कि Mastercard अप नए काड को इसु नहीं कर सकता है जितना इसु कर लिया है उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी Mastercard ने भी कहा कि ठीक है भाई यह कर लेना भारत में इसा data building बना लेना खूब ज़्याद हाड ड्राइव खरीदना सब को आ कि में कैसे चेक होते हैं, barrier check, cross check, account page check, order check, यह economics के सवाल में CGL या SSC में एक question इससे पूछ देता है, साथ ही पैसे transfer में देखेंगा आजकल UPI बहुत चलना है, bank में जाएंगे पूछेंगे NAFT करना है, RTGS करना है कि IMPS करना है, इसमें क्या अंतर होता है, bank account में भी type देखेंगा तो saving हो सकता है, current हो सकता है, recurring account जिसे RD करते है, fixed deposit जिसे FD करते है, demate account जिसमें share market खुलता है, NRI जो बहर में काम करते हैं, उनके लिए account, तो अलग-अलग account में क्या difference होते हैं, साथ ही आप देखेंगे, तो long term के लिए, जैसे बुढ़ापा में मान के चले पतो भागा दी, त तो भागा देगी, तो हम इसी से खा के जियेंगे, तो ऐसा नहीं नहीं बोलेंगे, तो provident fund को shortcut में क्या कहते है, PF कहते है, अब इससुरा PF जो होता है, provident fund काई टाइप का होता है, employee provident fund, EPF कहते है, public provident fund, EPF कहते है, हलां कि आपको यही दोठो मिला होगा, PPF और EPF सुने इस सब को किसी आउन वीडियो में समझा देंगे, आज आपको plastic money यानि ATM, debit card, credit card इस सब के बारे में समझ में आ गया होगा, मिलेंगे next class में, जैहिन!